Hello guys, welcome back to my channel. आप सब कैसे हो? I hope आप सब बहुत अच्छे हो के। तो ये दिन है बहुत ही अच्छा, मेरे लिए बहुत स्पेशल है क्योंकि इस दिन मेरा बेटे का बर्थडे है, यानी कि तेरह जनवरी है ये, और तेरह जनवरी को ही मेरा बेटा हुआ था। आज वो तीन साल का हो जाएगा और मकर संक्रांति का दिन ही रहता है। तो इस दिन क्या बोलते हैं, वो तिलनिया होती है, क्या बोलते हैं उसको, जिस दिन मंगौड़ी वगैरह बनती है, उसी दिन लब हुआ था रात में दस बज के अड़तालीस मिनट पर। तो हम लोगों ने सोचा पहले सुबह मॉर्निंग में हम लोगों ने यहाँ पे रुद्र अभिषेक करवाया हुआ था, तो उसी का पूजन पाठ चल रहा था और पंडित जी बैठे हुए थे और फिर रात में उसका बर्थडे सेलिब्रेट किया हुआ था। तो अभी यहाँ पे जगह सामने बिल्कुल प्लेन है, फिर उसको डेकोरेट करवा लिया था और यहाँ पर मेरी पूरी फैमिली बैठी हुई है और मेरी थोड़ी सी आवाज़ भारी हो गई है और ब्लॉग थोड़ा थोड़ा लेट आ रहा है क्योंकि ऐसा कुछ प्रोग्राम होता है तो घर बहुत मैसी हो जाता है और फिर बच्चों के साथ साथ पूरे घर को समेटना बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है। और जैसे अभी बहुत विंटर का टाइम चल रहा है तो और मैं जहाँ रहती हूँ वहाँ पे खुला है, तो यहाँ पे मतलब शहर की अपेक्षा इस टाउन में रहती तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा सर्दी है, तो पानी पानी में काम करने में बहुत दिक्कत जाती है। तो आप देखिए यहाँ पर इस तरीके से पूजन पाठ पूरा चलेगा, पूरा रुद्राभिषेक होगा, फिर पाठ होगा। और ये लव है, लव पाठ में बैठता है, रात लव के हाथ से ही रुद्राभिषेक करवाया हुआ था, बट बच्चा है बहुत टाइम तक नहीं बैठ पाता है, उठ जाता है। आज लव तीन साल का हो गया है, तो यहाँ पर नानू उसको प्यार कर रही थी। और ये मेरा मंदिर है, मंदिर के साइड में ही हमने यहाँ पे बगल में पूजा के लिए करवाया था क्योंकि मंदिर के नीचे से जैसे कुछ भी सामान उठाना हुआ तो थोड़ा सा इजी रहता है, इसलिए बगल में लगवाया हुआ था पूजा का। और वो उधर पे किचन है जहाँ पे उस साइड को उजेला दिख रहा था बार बार, तो वहाँ पे एक मैंने दीदी को बुलाया हुआ था, उन्होंने ही पूरा खाना तैयार किया हुआ था। तो यहाँ पर जो है रुद्राभिषेक हो गया था और मैंने बीच बीच में मिस कर दिया था, थोड़ा सा स्पीड आगे कर दी थी क्योंकि नानू ने ही वीडियो बनाया हुआ है। और आप देख पा रहे होगे मैं तो पूजा में बैठी हुई थी और वो कैरम बोर्ड दिखाया था, वो नान नानी नानू की छोटी दादी ने दिया हुआ है, तो उसने उसको भी कैप्चर कर लिया है। और जबकि उसके पास एक और कैरम बोर्ड पहले से था, लेकिन बच्चे एक्साइटेड रहते हैं नई चीज़ के लिए, कितनी भी चीज़ हो लेकिन नई चीज़ में इंटरेस्ट उनको ज़्यादा रहता है। तो यहाँ पर बस हवन की तैयारी हो रही है और देखिए यहाँ पर इस तरीके से लकड़ियाँ अच्छी सूखी हुई थी तो अच्छे से हवन कुंड जल गया था। और फिर वहाँ पे हवन करते हैं, पूजन पाठ करते हैं अच्छे से। तो मैं हवन को इस तरीके से टीका कर रही हूँ, जो मतलब पूरा किया जाता है प्रोसेस वैसे ही।
तो आप देखिए I hope आप लोगों को ये मेरा ब्लॉग अच्छा लगेगा। और इसका शाम का पार्ट है, वो मैं सेकंड पार्ट आएगा, सेकंड पार्ट में आपको दिखाऊँगी। तो यहाँ पर सब लोग फिर हवन करते हैं। मम्मी, ये मेरे मम्मी पापा हैं, यानी लब के दादा दादी, तो वो भी यहाँ पर हवन कर रहे हैं। और वहाँ वो सा, सामने किचन है तो वहाँ पे वो दीदी खाना बना रही हैं, क्योंकि फैमिली काफ़ी बड़ी है तो सब लोग हो गए थे। फिर खाना आ, मैं खाना देखती या किचन देखती, इसलिए फिर मैंने दीदी को बुला लिया था, उन्होंने ही खाना बनाया हुआ है। तो यहाँ वैसे तो ठंडी थी और ठंड लग रही थी, लेकिन आँच बहुत ज़्यादा आग की तेज़ थी तो हम लोगों के मुंह लाल हो गए थे उसकी वजह से, क्योंकि पास में रखा हुआ था और काफ़ी तेज़ जल रहे थे, क्योंकि लकड़ियाँ अच्छी सूखी हुई थी तो अच्छी तेज़ जल रहा था। तो यहाँ पे इस तरीके से हम लोग पूरा हवन करते हैं, फिर उसके बाद आरती होती है, पूरा प्रोसेस होता है। फिर उसके बाद जब ये दिया शांत हो जाता है, जो भगवान के उधर पे जलता है ना, फिर उसके बाद मैंने क्लीनिंग की थी, क्योंकि फिर शाम की भी तैयारी होनी थी। उसका पार्ट पार्ट में सेकंड पार्ट डालूंगी, क्योंकि अगर मैं उसको इसी के साथ डालती तो वीडियो बहुत लंबा हो जाता और ज़्यादा लंबा वीडियो देखने में फिर बोरियत होने लगती है, तो इसलिए मैंने पूरा नहीं डाला है, मैंने हाफ ही पार्ट डाला हुआ है। यहाँ पर सब लोग बैठे हुए हैं, आंटी लोग बैठी हुई हैं और ये जो अन्नू भी बैठी हुई है, मेरी देवरानी, यहाँ पे जो रेड चुन्नी डाली हुई थी। तो देखिए यहाँ पे इस तरीके से पूरा हवन होता है। और लब बहुत मस्ती कर रहा था, बच्चे बहुत टाइम हो गया था तो मैंने लब को, बच्चा है लेकिन फिर भी मैंने उसको खिला दिया था थोड़े से पुलाव टाइप से बना करके नानू को लब को खिला दिया था, क्योंकि पूजा पाठ में बहुत टाइम लग जाता है और बच्चे कब तक भूखे रहेंगे, इसलिए मैंने लब को पहले ही खिला दिया था। फिर इस तरीके से पूजा हो जाती है ताकि फ्री रहें, नहीं तो बीच में कहाँ कहाँ उसको देखते, फिर वो बच्चे अगर भूखे रहते तो फिर, फिर वो चिड़चिड़ाने भी लगते हैं। और लब अभी छोटा है तो उस चक्कर में मैं उसको खिला करके फ्री हो चुकी थी। और यहाँ पे चाची उसको प्यार कर रही है, ये लब की चाची है तो उसको प्यार कर रही है, लब भी चाची को बहुत प्यार करता है। तो इधर पे हवन पूजन हो गया है हम लोगों का, फिर आरती की तैयारी होगी। हम लोगों का मुंह देखो आज की वजह से इस तरीके से बना हुआ है, पर अच्छा लगा, पूरा पूजा पाठ हुआ। और अगर ऐसे काम होते रहते हैं तो अच्छा लगता है घर में। तो I hope आपको मेरा छोटा सा ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिएगा, नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा और फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye, love you, take care.